जालावार जिले के दग में कोरोना महामारी नियंत्रन के लिए आज पंचायत समिती सभाभवन पर उपखंड अधिकारी जनक सीई की मोजुग्गी में 32 पंचायतों के सरपंचों के साथ बैठक का आयोजन हुआ प्रधान प्रतिनिधी भेरुसिल परिहार के निवेदन पर मात्र एक घंटे में सभी सरपंच जनप्रतिनिधी भामाशाहों ने 29 लाख रुपे की राशी का सहयोग किया एवं बताया कि यह राशी चिकित्सा उपकरण सहित अन्य व्यवस्थाओं पर खर्च होगी सभा भवन में क्षेत्रिय विधायक सहित जनप्रतिनिधियों ने भाग लिया उपखंड अधिकारी जनक सिंग ने बताया कि दूसरी लेहर में क्षेत्र में जो कमी रही और इतनी मोते हुई इसकी पुन्रवर्ती नहीं हो ऐसी आशा है जिसके ये क्षेत्रे की चिकित साल्यों को हर तरह की सुविधायुक्त बनाया जाएगा प्रधान प्रतिनिधी भेरोसिंग परिहार ने कहा कि सभी भामाशा सरपंच जिन्होंने सहयोग दिया है उन सभी आभार व्यक्त किया बैठक में क्षेत्रिय विधायक डिवाइसपी ब्रिच मोहन मीना विकास अदिकारी हनुमान मीना तहसीरदार डग सहित सभी सरपंच गंड मौजूद रहे अजमानी एजजम साथ द्वारा 32 पंचायतों की यहां पर कोरणा महामारी की अगली तयारी के लिए मिटिंग रखी थी हमारे 32 पंचायत के सरपंच मोहदों दें जिस तरीके का दिल खोलकर और इस शेतर की जनता के लिए गुंतिस लाग सम्टिंग कितना कितना मिनियमं गुंतिस लाग रुपे हैं पूरी तीस लाग रुपे हैं इस डग पंचायत के सभी सरपंच हाइबान ने आने वाली महामारी के लिए साप के सुपरत कियें और हर तैयारी के लिए हर सरपंच यहां पर कटीब दे और मैं सभी सरपंचाय समिती के 32 सरपंचों को दन्यवाद देना चाहता हूं कि वाक्य में आपने जनता के लिए जिस जनता ने आपको बिठाया उसके लिए जिस तरीके से दिल खोलकर आज आप उनके सहीयों के लिए आगया है मैं इसके लिए एक बारा को दन्याव देता हूं जो सेकिंड वेव आई थी कोरोना की उसमें जो अनुभव किया गया और जो उसका अनुभव के जो हमें कमिया मैसूसी उन कमियों को दूर करने के लिए आज सभी सरपंचों की बैठेक बुलाई गई जिससे कि हम हर पीएचसी और सीएचसी में जो भी सामान कीशी भी कोई कम है उस सामान की पूरती कर सकें और जो संभावना थड़ वेव किये उससे पहले हम पूरी तरह से संसाधनों से पूरा सिंपन हो जिससे कि हमें जो इस बार जो मैसूस करना पड़ा वो भविश्मे में नहीं करना पड़े जो छती मनुष्यों की मानुजाती की हुई है वो आगे नहीं हो